जैसरी शाम मित्रों, मैं आपका जोतिश मित्र पंडित हर्ष, एक बर फिर से आपका हमारे यूट्यूब चेनल एश्ट्रो पंडित हर्ष सर्मा में स्वागत है, बड़े ही सरलत्री किसी जोतिश को जानेंगे और समझेंगे, मित्रों आज का हमारा चर्चा का विशे रहने वाला है सपने, पेशे तो मित्रों मैं सपनों पर कई वीडियो बना चुका हूँ, मगर आज का वीडियो बड़ाई खास और एहम रहने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो हम जानने वाले हैं, आकास देखना, और इसका सुब अर्थ क्या होता है, और जानेंगे चांद, कोई संकेत, तो जुड़े रहे हैं मेरे इस यूटूब वीडियो के साथ में अंत तक आए मित्रों जानते हैं, मित्रों हम सभी नेंद में रोज मर्रा की जिंदगी में अलग-अलग सपनों में कुछ न कुछ देखते रहते हैं, उनका कुछ न कुछ परिणाम भी अवश्य ही मिलता है, सपने हमारे जून में होने वाली भावी गटनाओं का पूर अभ्यास होते हैं, जो हमें सवपन के मादम से सच्चेत करते हैं मित्रों, मित्रों आईए जानते हैं यहां कुछ ऐसे पंदरा खास सवपनफल जो आपके लिए एहम और विशेस होने वाले हैं, जो क यदि आप खुद को आकास की और उड़ते हुए देखते हैं और यह यात्रा में धन की प्राप्ति का विशेस संकेत माना जाता है मित्रों, मित्रों यदि आप खुद को आकास से गिरते हुए देखते हैं तो इसका आर्थ यहां कि आपके किसी विशेस कारे में हानी होने व होता है यदि आप स्वपन में स्वायम को अकास के निकट पहुंचते हुए देखते हैं तो यह आपको जीवन के सभी प्रकार के सुक तथा आनंद की प्राप्ति होने का संखेत संजा रहा होता ऐसा सपना माना जाता है मित्रों यदि आपको सपने में चांद का दिखाई देन इसका अर्थ यह है कि समय में आपको मान सम्मान प्रतिष्टा रख्याती प्राप्त होने के संखेत है मित्रों सपने में अकास देखना मतलब मान सम्मान की बड़ोतरी तता पुत्र प्राप्ति के संखेत होते हैं स्वपन में सितारों को या तारों को दूर जाते देखना मतलब यह है कि आपको अपने कारे में सिद्धी प्राप्त होने वाली है सपन में तारों का देखने का अर्थ होता है मित्रों किसी सुप सूचना का संकेत जो आपको परिवार के सदस्य या वैवसाय में मुनाफ़ा होने की पूरु सूचना समझा रहा होता है मित्रों सपने में आदा या टूटा चांद देखना किसी बड़े रोग से ग्रस्त होने का सूचक माना जाता है मित्रों मित्रों सपने में समुंदर तट से चांद के दर्शन करना सो भागय अपराप्ति का संकेत होता है सपने में सूर्य देव का आना जीवन में नई चीजों के आने का संकेत होता है या संगर्स करके समाज में अपनी अच्छे 26 थापित करने का संगेत होता है इस वपन के पल का अर्थ मित्रू यह थी इसी तरह कि अन्य जानकारी जानने के लिए जुडरी है हमारे चैनल के साथ भी हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें मित्रू इस चेनल पर जोतिस को बड़े इस हर वासा में बताया और समझाया जाता है आपको किसी भी तरह का अगर कुस जोतिस से सबंदीज जानना है तो मेरे कमेंट बॉक्स में लिखें मैं उसके आपको जवाब दूँगा जैसरी शाम मित्रू